नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सबका Special Living Vlogs में। मैं आपका दोस्त पूजा स्वागत करती हूँ आप सभी के हमारे चैनल पर। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ सभी अच्छे होंगे और मैं यहाँ पर ठीक हूँ। और अभी बज रही है रात की फिक्स ग्यारह बज चुकी है, एक दो मिनट बाकी होंगे। और मैं फ़िलहाल आपको दीवार देखे लग गया होगा कि कहाँ पर हूँ। ये है मेरा सबसे फेवरेट जगह, वो क्या है, रसोई। और अभी मैंने चाय गरम कर लिया है। आप सोच रहे हैं कि इतने रात को चाय, थोड़ा सा चाय मतलब बना लिए है और उसे छान लिया था, लेकिन टाइम नहीं मिला था मुझे पीने का। तो अभी देखिए चाय है ना ढुल गई है, वैसे इतनी सी है और ज़्यादा ढुल गई है। आज की लकी ख़राब है। ये चाय एक बार नहीं, ये दूसरी बार ढुल गया। और देखिए इतना सा चाय बची है, एक घुटक। कोई नहीं, एक घुटक ही पी लूँगी, ये मेरे लिए काफ़ी है। तो जी देखिए सारे बर्तन वगैरह हैं, तो सोच रही हूँ सुबह एक्चुअली मुझे जाना है। जैसे आप सबको मैंने बताया था पिछले वीडियो में कि कल सोमवार है, तो मुझे बाबू के ना फॉर्म भरने के लिए जाना है। इस वजह से मैंने आधार कार्ड निकलवाया था, तो इसलिए मुझे थोड़ा सा रात को मतलब काम वाम करके सोना पड़ेगा ताकि सुबह इतना ज़्यादा प्रेशर ना हो बर्तन वगैरह का। तो सुबह थोड़ा सा काम आसान हो जाएगा और मुझे मतलब आसान तो क्या होगा, बारह बजे से पहले काम होगा नहीं, तो बारह बजे तक हो जाएगा। तो फिर मैं निकलूँगी उसके लिए, पता नहीं वहाँ पे कितना टाइम लगे ना लगे। और उसके साथ जो है आ, मैं सोच रही थी थोड़ा मतलब कुछ और काम भी करने के लिए, तो इस रूम में बैठ जाऊंगी जहाँ पे बच्चे बैठ के खाना वाना खाते हैं। और अभी मैं दिखाती हूँ, तो आप देख सकते हैं मेरा दोनों बच्चा सो रहा है और लगता है सोनू को नींद अच्छी तरह से नहीं आई है। पाँव सीधा करो, नहीं तो भाई को लग जाएगा, सीधा करो। और छोटू सो चुका है, छोटू बहुत ही जल्दी सो जाता है। तो मैंने यहाँ पे हाथ में चाय ले लिया है, जो थोड़ा सा चाय है इसे पी लूँगी और पीते पीते आप लोगों से बात करूँगी। तो अभी मैं बैठ गई हूँ और इसी के साथ है ना चाय मतलब पी लूँगी। जब मतलब मुझे बहुत ज़्यादा काम रहती है ना जिस दिन और कहीं पर जाना होता है, तो उस दिन या तो मैं रात को मतलब थोड़ा लेट जग कर काम कर लेती हूँ या फिर सुबह जल्दी उठ जाती हूँ। तो कई बार सुबह क्या है जल्दी नहीं हो पाता है। और आज रात को लेट इसलिए जग पाऊँगी, एक्चुअली मैंने अभी तक खाना भी नहीं खाया है और कल रात को भी नहीं खाया था, लेकिन आज क्या मुझे बहुत ज़्यादा भूख लग रही है क्योंकि आज मैंने दिन में भी खाना नहीं खाई है। तो सब्जी मैंने बनाया नहीं था, बस इस वजह से खाना नहीं खाई है, भूख तो लग रही है। अभी मैं है ना चाय वगैरह पीने के बाद में पूरा किचन का पहले काम जो है वो कंप्लीट करूँगी, उसके बाद में यानी गैस चूल्हा वगैरह जो भी है बर्तन वगैरह थोड़ा बहुत करके उसके बाद में सब्जी बनाऊंगी और फिर मैं खाऊंगी खाना।
क्योंकि क्या करें, हम छोटे बच्चे लेकर कभी कभी तो सुबह का शाम हो जाती है, रात की मतलब दिन हो जाती है, नहीं हो पाता है अकेले, बहुत मुश्किल होती है। जो सिंगल मदर है ना, उनको पता होगा और सिंगल मदर में भी बहुत सारे मतलब अलग अलग वो होती है। अभी आप लोग देख सकते हैं कि मेरे मतलब दो बच्चे हैं और मैं अकेली हूँ तो दोनों बच्चे मेरी पूरी तरह से खाना नहीं खा पाता है, मुझे उनको खिलाना पड़ता है चम्मच से और उसके बाद मुझे बच्चों को तैयार करना पड़ता है, उनको खुद से नहलाना धुलाना, घर का झाड़ू पोछा जो भी है, और मैं रोज़ाना झाड़ू पोछा कर भी नहीं पाती हूँ। झूठ बोलने से क्या होता है, क्योंकि बच्चों को लेकर काम करना, फिर मुझे बाहर भी जाना होता है, और आजकल आप लोगों को पता होगा मेरी कोर्ट कचहरी के जो चक्कर है वो भी चल रही है। तो पूरी तरह से दिमाग से, शरीर से, मन से, हर तरह से टूटी हुई हूँ और पता नहीं कभी राहत मिल पाएगा कि नहीं, लेकिन कुछ लोगों की पॉजिटिव कमेंट्स की वजह से मुझे बहुत अच्छा लगता है। मैं ऐसे इंसानों को दिल से धन्यवाद करती हूँ और दिल से हमेशा ही धन्यवाद करूँगी जितनी बार उस मैसेज को देखूँगी तो। ऐसा लगता है कोई अपना सा हो, ऐसा फीलिंग आता है ना कि मतलब उस इंसान की जैसे याद आती है तो वो एक रोना सा आ जाता है। वो इसलिए कि कभी अपनों ने अपनों ने साथ छोड़ दिया। अठारह साल का रिश्ता शादी का जब दोनों परिवार का राजी होना बहुत ज़्यादा मैटर करता है, खास करके तब जब दो छोटे बच्चे हो। अगर एक बच्चा होता तो मुझे उतना फ़र्क नहीं पड़ता, और मुझे ना अगर एक बच्चा होता ना तो मैं उसके पीछे भरण पोषण के लिए किसी भी चीज़ के लिए नहीं रोती, लेकिन मेरे दो बच्चे हैं, दोनों ही छोटे हैं, इस वजह से थोड़ा तकलीफ़ हो रही है। लेकिन देखते हैं कभी नसीब में सुख लिखी है कि नहीं। मैं तो जब से पैदा हुई हूँ ना तब से ऐसी बदकिस्मती लेकर ही पैदा हुई हूँ, और पता नहीं आगे क्या है लिखा है और कितना गम लिखा है, कितना दुख लिखा है। लेकिन मैं ये कहती हूँ भगवान मुझे इतना उम्र दे दो कि मैं अपने बच्चों को बीस बाईस साल का कर दूँ, उसके बाद में भले आप मुझे ले लेना, लेकिन इससे पहले मैं भगवान आपसे भी यही प्रार्थना करती हूँ कि कभी मेरा हाथ पैरों को या फिर मुझे कुछ मत करना, और ना ही मेरे बच्चों की तरफ कभी कुदृष्टि से आँख उठा कर भी देखना। मेरे बच्चों दोनों जो बच्चा हुआ है उनको सही सलामत रखना, और मुझे बस इतना शक्ति देना कि मैं बच्चों को कमा के खिला पाऊँ। मेरे हाथ पर सही सलामत रखना। हाँ, ये मैं दुआ नहीं मांग रही हूँ, एक माँ बोल रही है तड़पती हुई आत्मा जहाँ रात के बारह बज चुकी है, चाय लेकर बैठी हुई है ताकि नींद उड़ जाए और वो काम कर पाए। जाओ आप जाओ सो जाओ। सोनू उठ गया था टॉयलेट के लिए।
ऐसा बदकिस्मती भगवान दुश्मन को भी ना दे। दुश्मन को भी ना, जो लेडीज़ होगी, उसको भी थोड़ा सुख दे। मेरी तरह ना हो, नींद उड़ा निकले, रात के बारह बजे चाय लेकर बैठी हूँ, ताकि आगे काम कर पाऊँ और सुबह बच्चों को रोटी खिला के निकल पाऊँ। माँ होना बहुत मुश्किल है और माँ का फ़र्ज़ निभाना उससे भी ज़्यादा मुश्किल है। बहुत कठोर रास्ता है, बहुत कठिन डगर है। जहाँ आपको पता है, मुझे चाय है ना, एलर्जी है चाय से। अगर मैं चाय पीती हूँ ना तो मुझे सारी रात नींद नहीं आती, लेकिन मैं फिर भी पी रही हूँ, जहर का घुट पी रही हूँ। मेरे लिए चाय जहर के बरोबर है, मैं नहीं पीती हूँ। शौक से कई बार पी लेती हूँ, या फिर मतलब कॉफ़ी पीती हूँ मैं। मुझे पसंद है कॉफ़ी पीना, लेकिन कॉफ़ी पीना भी मेरे लिए नुकसानदायक है, मुझे एलर्जी है। तो मैं चाय, कॉफ़ी ये सब चीज़ें नहीं पसंद करती हूँ, मैं पीती ही नहीं हूँ। पसंद है तो क्या मेरी तकलीफ़ है इस वजह से। पर क्या करूँ, अगर नहीं पीऊँगी ना तो मैं रात को नहीं जग पाऊँगी, और अगर रात को नहीं जगी ना तो मैं सुबह नहीं जा पाऊँगी। तो आप बताइए क्या करना चाहिए, एक माँ को क्या करना चाहिए और एक औरत को ही क्या करना चाहिए? लेकिन सवाल यह औरत की नहीं, माँ की है, जहाँ उसे हर हाल में करना ही पड़ेगा, हर कंडीशन में करना पड़ेगा, चाहे वो जहर का घूटी क्यों ना हो, ताकि उसका बच्चा सही रहे, सही सलामत रहे। बस भगवान से इतनी सी शिकायत है कि कभी मुझे कुछ मत करना, आपसे हाथ जोड़ के विनती है, मैं अपने बच्चे को जब तक बीस बाईस साल का ना कर दूँ ना, मेरा हाथ पैर सही सलामत रखना। मुझे किसी से कोई शिकायत नहीं है, मैं अपने बच्चों का देखभाल करना चाहती हूँ, उनकी बगैर नहीं जाना चाहती और उनको पाले बिना बड़े किए बिना मुझे मत लेके जाना कहीं भी नहीं। मेरा कुछ होना चाहिए, आपका जिम्मेदारी है, ये मैं आप पर सौंपती हूँ। मेरे बाद में कोई नहीं है मेरे बच्चों का, कोई नहीं है ना तो मेरे घर वाले हैं, घर वालों में से बस मेरी माँ है, बाप भी खत्म हो गया। देख सकते एलर्जी होते हुए भी पी रही हूँ घूंट को जहर की तरह, वो भी खुशी खुशी, क्योंकि जगना है।
भगवान किसी के साथ इतना बेरहम ना हो, कितना बेरहम ना बने। हर कोई जीना चाहता है, हर कोई जीना चाहता है, लेकिन मैं फ़िलहाल मेरे लिए नहीं, मैं तो कब की मर चुकी हूँ। मैं अपने दोनों बच्चों के लिए जीना चाहती हूँ। मुझे किसी से कोई उम्मीद नहीं है। मैंने देख लिया इस दुनिया को, कोई नहीं है। तो दोस्तों फाइनली मैंने चाय पी लिया है, तो अब चलती हूँ रसोई में और करती हूँ काम। बहुत तकलीफ होती है, बहुत नींद आती है। और इस टाइम ना मुझे बहुत ज़्यादा भूख लगी हुई है, बहुत ज़्यादा भूख लग रही है। पर पहले काम कंप्लीट करूँगी ना, नहीं तो अगर बीच में छोटू अगर जग गया ना, वो छोटा है ना, तो फिर वो काम नहीं करने देगा, तो फिर मैं कहीं का नहीं रहूँगी, ना इधर का ना उधर का। तो दोस्तों इसलिए चलिए काम कर लेती हूँ। आप लोग इतना ज़्यादा माइंड मत लेना, नहीं मतलब दिल से मत लेना, क्योंकि एक औरत जब चारों तरफ से टूट जाती है ना, बहुत तकलीफ होती है। और जो टूटती है ना, उसे ही पता है कि क्या तकलीफ होती है। खुद अकेली होना इतना फ़र्क नहीं पड़ता। अगर मेरे माथे पे कोई भी एक बुजुर्ग का आदमी या फिर कोई भी होता ना, तो शायद मुझे भी इतना फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन मेरे बच्चों का देखभाल करने के लिए कोई नहीं है, जहाँ मैं उनको एक घंटे के लिए भी छोड़ दूँ। एक बूढ़ी माँ है तो वो भी काम करती है, वो भी कब तक आए, वो भी क्या कहें। इंसान का लाइफ सबसे ज़्यादा कठिन लाइफ है, जहाँ इंसान एक दूसरे का दुश्मन बना हुआ है। और मेरे पति को मिलेगा क्या, क्या मिला है, मतलब क्या मिला है? यहाँ दो बच्चों को जीता जागता छोड़कर, एक औरत को छोड़कर इस तरह लावारिस की तरह वो गया भी तो किसी औरत के पास ही है ना, जो भी उसकी माँ की उम्र का, उसे शर्म आया तक नहीं आती। और वो औरत भी इतनी घिनौनी होगी जो अपनी बेटी की बेटे की उम्र की इस तरह से वो कर रही है, उसको सब कुछ पता है, उसके बावजूद भी कि ना वो बाल बच्चे छोड़ कर आया है, उसके बावजूद भी वो उसको अपना के सब कुछ रह रही है।
रहो। देखो कब तक रहो, कब तक क्या करो, आप लोग भी रहो, एंजॉय करो। और मुझे मेरा लाइफ तो मेरे बच्चों के साथ जीना है, मुझे किसी से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो चलिए दोस्तों, साथ में बनी रहिए, <laughs> किचन का काम करती हूँ।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं सबसे पहले मैंने बर्तन मांजना स्टार्ट कर दिया है, लेकिन बर्तन मांजने में उतना टाइम नहीं लगता जितना कि बार बार पानी फेंकने में लगता है, क्योंकि मेरा सिंग हो रही है इस टाइम ख़राब और इस टाइम आपको पता है मेरे हाथ की मतलब यानी पैसों की क्या कंडीशन है, तो अभी तो कुछ भी सही नहीं होगा, अभी तो ऐसे काम चलाना पड़ेगा। तो देख सकते हैं कितना सारा बर्तन हो चुकी है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे सबसे पहले पानी से अच्छे से बर्तनों को धो लिया था और उसके बाद में मांजना स्टार्ट कर दिया है। इस तरह से कम पानी में भी बर्तन जो है अच्छे से साफ़ हो जाती है और दो बार धोने से थोड़ा सही भी रहता है। और अभी मैं जो है विम बार जो होती है ना उसी से बर्तन तो दोस्तों फाइनली मेरा जो है बर्तन मांजना कंप्लीट हो चुकी है और उस जगह को थोड़ा सा धो रही हूँ क्योंकि वहाँ पे साबुन वगैरह गंदगी हो जाती है बर्तन मांजने के साथ ही, और धोने के बाद ही अच्छी तरह से उसके बाद में जो है बर्तन धो के रखूँगी उसमें, यानी कि पट्टी पर। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे सारे बर्तनों को धोकर कंप्लीट कर लिया था और इसी के साथ बर्तनों को बाहर रख रही हूँ ताकि यहाँ पे जगह भी हो जाए और बर्तन बाहर रखने से सूख भी जाएगी। तो दोस्तों अब मैं साफ करने वाली हूँ ये गैस चूल्हा ताकि सुबह थोड़ा जल्दी हो जाए। और वैसे तो सुबह हम करते हैं हर रोज़, लेकिन सारे दिन में चिकनाहट वगैरह और ज़्यादा हो जाते हैं ना, अगर रात को करके रखेंगे तो पूरी तरह से क्लीन ही रहती है। बस ये है जानवर घूमते रहते हैं, चूहा वगैरह, इस वजह से दोबारा से हमें करना ही पड़ता है। तो चलिए गैस चूल्हे को भी मैं साबुन और जूने से जिसे बर्तन मांजती हूँ उसी से करती हूँ। तो देख सकते हैं दोस्तों रात को काम कर लेने से सुबह बहुत ही ज़्यादा आसानी हो जाती है, कभी आप ट्राई करना। लेकिन ये है रात को काम करना बहुत ही ज़्यादा तकलीफदायी भी होती है, बहुत ज़्यादा नींद आती है, मन ही नहीं करता, लेकिन फिर भी करना पड़ता है। तो देख सकते हैं एक माँ को मतलब क्या क्या करना पड़ता है। और रात को है ना मुझे बहुत परेशानी भी होती है, लेकिन क्या करें, करने के लिए कुछ भी नहीं है, खुद को समझाना और आगे बढ़ते रहना, शायद इसी का नाम लाइफ है। टाइम लगता है, लेकिन वो कहता है समय सबसे बड़ा बलवान होता है, वो हर घाव को भर देता है। बस उसी बात को मन में रखते हुए सारे मतलब काम करते रहना है। तो देखिए गैस चूल्हा भी मेरा क्लीन हो चुकी है। तो दोस्तों इतने रात को मैं बनाने वाली हूँ चटनी ताकि जल्दी से बन जाए और सबसे आसान हो। तो देखिए मैंने यहाँ पे लिया है प्याज, टमाटर और साथ ही जो है अदरक और उस साइड लाल सूखी मिर्ची रखी हुई है। तो चलिए इन सब का बना लेती हूँ चटनी और रोटी खा के सोती हूँ। तो दोस्तों आज की वीडियो को यहीं एंड करती हूँ और मिलती हूँ फिर किसी नए वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्ते, जय।